दस्तों आज की वीडियो में मैं आप लोगों के लिए हो शाओमी पैट 6 और यह टैप की अभी भी जो डिमांड है ना यार वो नेक्ष लेवल आपको अगर मैं सच बताऊ ना यह टैप मैंने सेगें परचेस किया था एंड मुझे यह काफी अच्छी प्रैसिंग में देखने वो 20-22 रुपे के रेंज में आता है दूरिंग अच्छी चल रही होगी ना तो बीस यार के नीचे भी आपको यह देखने को मिल जाएगा तो सबसे पहले दुस्ता आपको बता दू यहां पर यह जो टैप है इसकी जो बिल्ट कॉलिटी है यहां पे कोई भी कॉश कटिंग नहीं की गई है आपको यहां पर फुली अलुमीनियम बिल्ट देखने को मिलता है जो की जिनरली काफी मेहंगे टैबलेट्स में देखने को मिलता है ताप ऐसे पकड़ने में काफी प्रीमियम फील होता आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप 20-25 रुपे का टैप पकड़े है अगर आप इसको गिराएंगे पड़ाएंगे तो बैक पैनल में तो आपको कोई भी इसू देखने को नहीं मिलेगा और यहां पर दस्तों जो इसका कैमरा बंप है यहां पर आपको ऐसा लगेगा कि यह डूए ट्रिबल कैमरा सेट अप है लेकिन ऐसा नहीं है यह एक सिंग लुक वाइस काफी प्रीमियम में काफी लेटेश्ट है ऐसा कोई उल्ड स्कूल लुक आपको प्रोवाइड नहीं करता और यहां पर दोस्तों बात करें इसके डिस्प्ले की तो यहां पर आपको 11-inch की IPS LCD डिस्पर देखने को मिलती है जो की 144 Hz के साथ आती है और यहां पर बता दूं आपको यह तैब अपने प्राइस सेक्मेंट में काफी काफी कम है तो आपको कहीं से भी यह तैब ऐसा नहीं लगेगा कि यह ओल्ड डिजाइन के साथ आता है पूरे लेटेश्ट डिजाइन के साथ है और यहां फ्रेंड कामरा भी देखने को मिलता है जिसके बा दो ले सकते हैं जो वीडियो है वह 4K 30fps सक मैक्स ले सकते हैं जो की काफी सही है फॉर दिस प्राइस लेकिन वहीं बूलना चाहूंगा कि इस वीडियो में हम लोग कामरा पर फोकस बिल्कुल नहीं करेंगे कामरा ओके है फॉर वीडियो कॉल्स पर दोक्मेंट स्कानिंग औ अगर हाई रिफ्रेश रेट वाला गेम है तो वह भी इसमें सपोर्ट करेगा और साथ ही साथ दोस्तों यहां पे जब आप वीडियो देखेंगे नेट्फिक्स में यह माल लीजी मूवीज देखते हैं यह यूट्यूब ब्राउस करते हैं डेन डेफिनिटल आपको कहीं प प्राइजिंगे कंपेट आइप 10 जेनरेशियन और यह इसके प्लस इसकी प्राइजिंग कम होने के साथ साथ इसके जो डिस्प्ले है वह डॉल्बी विजन को भी सपोर्ट करते है तो यह इसकी काफी अची खासियत है तो यह तो जुस्तों बात होगे डिस्प्ली कि आपको आपको यहां पर बता दू जो इसके स्पीकर्स भी है आपको यहां पर क्वाट स्पीकर्स देखने को मिलेंगे और इसका साउंड आउट पूट दिस प्राइज सेग्मेंट मलब नो वन कें बीट इट अंडर 40K फॉर 10 टैबलेट आपको बता रहा हूं आपको मजा आ जाने यह जो टैब आपने पर्फॉर्मेर्स के लिए ही जाना जाता है इसमें हमें स्नाप्ड्रेगिन 870 देखने को मिलता है और 870 in 2024 अभी भी काफी केपेबल प्रुसेसर है आपको गेमिंग करनी है आपको मूवीस देखनी है आपको मल्टी टास्किंग करनी है आपको वीडियो आपको यहां पे कोई भी परिशानी नहीं होगी even in the long run अगर मैं आपको यहां पे software support के बारे में बता हूँ अभी यह tab रन कर रहा है Android version 14 पे तो आप देख सकते हैं इसमें latest OS का update देखने को मिल जाता है और जो security patch है वो अभी इसमें में का चल रहा है और यह पेन इस टैप के साथ ना it works like magic मैंने इसका full review भी बना रखे अलग से आपको अगर चेक आउट करने तो link पर description में दे दूँगा तो Apple iPad की तरह ही यहां पे यह जो पेन है यह वायरलेसली चार्ज होती है आपके टैप के साथ पर चार्ज होने लग जाएगी उसके पाद पर दो पटन समय देखने को मिलते हैं तो यह दो पटन को उपी होगा आप जैसे अगर पहला बटन नबाएंगे और कहीं पी स्क्रीन में से टैप करेंगे तो आपका जो नोट से वो पेन हो जाएगा नोट से ओपन होने के बाद आपको यहाँ पर कुछ भी लिखना है जैसे कि मैंने लिखा सब्सक्राइब और आपको कुछ भी लिखना है तो आप डेफिनिटली एक क्लिक में ही अपने नोट से आपको उपन कर पाएंगे जो कि शॉमी ने इस सॉफ्ट्वेर एक्स्पिरिय प्रॉइट करके दे जाता है वहीं पर दोस्तों अगर आप यह जो सेकंड वाला बड़न है उसको टाप करेंगे और माली जागर आप गूगल पर है गूगल पर आप इस बेटन को इसे टाप करेंगे यह कहीं पर भी कोई भी स्क्रीन में और आप ऐसे कुछ भी इसे सिलेक क करेंगे तो यह स्क्रीन शॉट ले लेता उस चीज का और आपको उसी कंदर कुछ माउं किन्स करनी है कुछ चीज लिखनी है तो आप सकते हैं माक कर सकते हैं तो ये एप में, ये एप में, तो वह मैं definitely कर सकता हूँ, और दोस्तो ये जो buttons है, इनका आप use करके न, जैसे आपको pen से rubber पर shift होना है, rubber पर marker पर shift होना है, तो एक एक button आप click करते जाएंगे, उसमें आप shift होते जाएंगे, तो इस type की functionality भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती ह और अगर आपको screen off करके भी लिखना है तो वह वाला function भी हमें देखने को मिलाता है आप pen का यह जो firmware है उसको भी अपडेट कर सकते हैं जो कि काफी सही चीज है और आप यह पिस क्रीबल वाला feature जो Apple के iPad में देखने को मिलता है वो भी हमें इसमें इन-build देखने को मिलता है तो उस website का जो कि definitely काफी cool फील होता है मतलब यह Samsung में हमें देखने को मिलता है लेकिन आप यह शाओमी पे भी इसका utilize कर पाएंगे तो शाओमी के pen में भर-भर के features पड़े हैं बाकि अगर multi-tasking की भी बात करूं तो शाओमी ने आप यह काफी कमाल कर रहा है तो जैसे मुझे यह नोट्स भी वर्क करेगा और यहां पे आपका जो website वो भी वर्क करेगी YouTube भी वर्क करेगा और इतना ही नहीं आप और भी आप्स उपन कर सकते एक साथ तो फॉर एग्जामपल क्यामरा ट्राय करते नहीं क्यामरा multitasking में open नहीं हो सकता दूसरा settings ट्राय कर लेते settings you multitasking में open नह कर देती है यह सबसे अधा काम कब आएगा मैं आपको बताता हूं तो फॉर एक्जामपल जैसे मान लीजिए में को ना नोट्स बनाने और मैं जो classes देख रहा हूं वो YouTube पे है तो मैंने YouTube को जो है यहां पे ड्रॉप कर दिया और मेरी जो यहां पे नोट्स है वो यहां पर है तो यह बेसिकली काफी सही experience रहता है आप यहां पर अपने नोट्स बनाते जाहिए यहां पर यूट्यूब बे वीडियो देखते जाहिए यह काफी useful होता है और तो नोट्स ही तो क्या ही बात करूं अगर आप एक student है ना तो इसमें एक नहीं इसमें दो दो नोट्स आप द बना के लिखने हैं तो मैं इस तरीके से कर पाता हूँ और यह काफी अच्छे तरीके से वक करता है जैसे कि आप स्क्री में देख पा रहें यह सारे नोट्स मैंने शामी पे ही बनाए है यह यूजिंग दा शामी पेन और शामी पेन भी काफी जादा कंपैटिबल है काफी अच्छे से वक करती इस पैड के साथ तो डेफिनिटी आप शामी पेन को ही कंसिडर कीजेगा अगर आप शामी पैट 6 लेना चाहते हैं तो और इसमें बाकी और भी नोट्स आप देखने को मिलते हैं जैसे कि गुद नोट्स आप डाउनोड कर सकते हैं जो कि अच्छे से व बनाईएगा इसमें नोट्स बनाके अपना Microsoft अकाउंट को लॉगिन कीजिए और इसमें जित्ते भी आप नोट्स बनाएंगे वह आपके सारे डिवाइस के साथ सिंक हो जाएगा तो वह Android और IOS हो या फिर वह Mac OS हो या फिर Windows हो तो जैसे कि दूस्तों आपने देखा कि यहां वह काफी अच्छा बना देती है और दोस्तों अगर आपके पास Xiaomi का फोन है ना तो यार उसके साथ अगर इसको पैर करेंगे तो उस फोन की डिस्प्ले आप अपने टैब में देख पाएंगे फाइल्स को शेयर कर पाएंगे ड्राग और ड्रॉप कर पाएंगे उस फोन के क बात ही नहीं की है आपको बता रहा हूं मैंने सामसंग का टैब S9 plus यूज किया है आइपैड का मैंने एर यूज किया इपैड प्रो यूज किया है उससे बेटर बैटरी लाइफ ही दे देता है इसकी जो आइडल ड्रेन है वो काफी कम है और इसमें में फास्ट चार्जर भ अगर आपका बजेट जो है 25 के नीचे है कोई और टाप चूज मत कीजेगा गो विद शामी पैट 6 और अगर आपका जो बजेट है वो 30 रुपक एस-पास है तो I will suggest कि आप थोड़े बहुत पैसे और मिलाए and you can buy the oneplus pad 2 उसमें snapdragon 8 Gen 3 देखने को मिलता है जो कि इससे काफी सा नहीं मिलता आपको यहां पे face unlock की यूस करना पड़ेगा जो कि उतना साथा secure नहीं है बट overall दोस्तो दिस टैब इस वेरी गूट फॉर इस प्राइस और आप परचिस करना चाहते है तेन यू कन डेफिनिटली बाइट उमीद करूं अई-अली वीडियो आपको थोड़ी भी सेफेंड टेक केर